दुश्मन की गोलियों का हम सामना करेंगे, आज़ाद ही रहे हैं, आज़ाद ही रहेंगे। So these were the words of Chandrashekhar Azad. तो आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे chandrashekhar azad की बायोग्राफी। तो हम सीख रहे हैं English through stories, articles, essays and now from biographies. तो बायोग्राफीज से भी हम English को इम्प्रूव करेंगे। तो बहुत ही बढ़िया ये टॉपिक है, तो आप देखिएगा इस वीडियो को लास्ट तक, आपको chandrashekhar azad के बारे में भी पता चलेगा और English भी इम्प्रूव होगी। और आप में से अगर कोई भी स्टेप बाय स्टेप English सीखना चाहता है तो आप मेरे ऐप को डाउनलोड कर लें। ऐप का नाम है बिकम English Champion. उसमें मेरा वन ईयर का कोर्स है, जिससे आप मेरी 600 वीडियो से step by step basic to advance level की English सीख सकते हैं। तो वन ईयर कोर्स का प्राइस है जस्ट 599 रुपीज़। तो चलिए अब हम इस को रीड करना शुरू करते हैं। तो दुश्मन की गोलियों का हम सामना करेंगे, आज़ाद ही रहे हैं, आज़ाद ही रहेंगे। सो ये स्लोगन था chandrashekhar azad का। तो चलिए अब शुरू करते हैं इसको रीड करना। तो स्टार्ट इस तरह से होता है, अ कंटेम्प्रेरी ऑफ chandrashekhar azad। अब इसका मतलब सबसे पहले आप समझ ले कंटेम्प्रेरी क्या होता है। कंटेम्प्रेरी मतलब होता है आधुनिक, लेकिन इसका मीनिंग एक नाउन की तरह, एक एडजेक्टिव की तरह थोड़ा सा अलग हो जाता है। तो कंटेम्प्रेरी अगर एडजेक्टिव है तो यूज़ होता है इसका मतलब आधुनिक, यानी कि अभी जो चल रहा है रिसेंट टाइम में, या फिर कोई भी पास्ट का टाइम जिसकी बात हो रही है एक पर्टिकुलर समय की। अगर एक नाउन की तरह यहाँ पे यूज़ किया जाए तो इसका मतलब होता है एक पर्सन जो दूसरे पर्सन की हम उम्र का हो, लगभग सेम एज का हो, उसी के समय का हो। तो यहाँ पे अ का यूज़ हुआ है, इसका मतलब कॉन्टेम्प्रेरी का मतलब यहाँ पे किसी पर्सन से है। तो मैं आपको डिक्शनरी में लेके चलता हूँ ताकि आपको इसका मीनिंग क्लियर हो। तो सबसे पहले ये ऑक्सफोर्ड लर्नर्स डिक्शनरी है, तो यहाँ पे कंटेम्प्रेरी लिखा है। अब इसका मतलब पढ़िए, अ पर्सन एक व्यक्ति, कंटेम्प्रेरी मतलब एक व्यक्ति, कौन व्यक्ति, हु लिव्स जो रहता है, या लिव्ड जो रहा, एट द सेम टाइम उसी समय में, एज समबडी एल्स जबकि दूसरा रहा, specially somebody who is about the same age, मतलब लगभग उसी उम्र का जो सेम एज का हो। तो जो chandrashekhar azad के हम उम्र थे और उसी के समय के जो नौजवान थे, उनकी यहाँ पे बात हुई है कंटेम्प्रेरी, इसका ये मतलब है। अगर अभी भी आप सेटिस्फाई नहीं है तो एक और आपको दिखाता हूँ, ये वोकेबलरी दूसरी है। तो ये देखिए, ये एडजेक्टिव की तरह यूज़ हो रहा है, इसका मतलब occurring in the same period of time, वो जो सेम समय में घटित हो।
दूसरा मतलब belonging to the present time, जो एक ही समय से ताल्लुक़ रखते हो, प्रेजेंट टाइम से, जैसे कॉन्टेम्प्रेरी लीडर्स मतलब इसी समय के लीडर्स। ऐसे ही contemporary trends in design, design में जो भी आधुनिक डिज़ाइन है मतलब एक ही समय के, तो ये सब एडजेक्टिव हैं। पर हम बात कर रहे हैं नाउन की, ये देखिए नाउन लिखा हुआ है, तो क्या मतलब इसका, a person of nearly the same age as another, एक व्यक्ति जो लगभग सेम एज का हो दूसरे की एज से। अगर अभी भी यकीन नहीं है तो आपको मैं एक और दिखाता हूँ, this is Merriam Webster's dictionary. तो इसमें भी आप देख लीजिए कॉन्टेम्प्रेरी, तो ये जो है ये एडजेक्टिव का काम कर रही है, ये एडजेक्टिव का यूज़ है कंटेम्प्रेरी का, लेकिन हमें नाउन चाहिए तो नाउन में देख लीजिए वन यानी कि एक व्यक्ति that is contemporary with another, जो दूसरे का कंटेम्प्रेरी हो यानी कि उसी के समय का, तो वन ऑफ द सेम और nearly the same age as another. तो अब आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कंटेम्प्रेरी का मतलब। यहाँ पे हम इसको यूज़ कर रहे हैं एज अ नाउन, तो ये हमारा एडजेक्टिव नहीं है, दिस इज़ नाउन. तो यहाँ पे आपको आ, मैं क्यों बता रहा हूँ, इसके पीछे बहुत बड़ा रीज़न है क्योंकि बहुत लोग इसको गलत पढ़ते हैं। तो अ कंटेम्प्रेरी ऑफ chandrashekhar azad, जो chandrashekhar azad के समय का एक व्यक्ति है, जो भी उसकी हम उम्र का एक नौजवान है, was a born fire brand revolutionary, वो एक आग वाला जिसके अंदर आग हो, फायर ब्रांड इज जिसके अंदर आग हो, तो वो पैदाइशी, तो यहाँ पे बॉर्न फायर ब्रांड मतलब पैदाइशी जिसमें आग हो, वो रेवोल्यूशनरी था। रेवोल्यूशनरी मतलब होता है क्रांतिकारी। तो अब आप इनको याद कर लो, रेवोल्यूशनरी इज क्रांतिकारी और बॉर्न फायर ब्रांड जो पैदाइशी जिसके अंदर आग हो, और कॉन्टेम्प्रेरी मतलब यहाँ पे एक हमने इसको यूज़ करा है नाउन की तरह, इसका मतलब एक व्यक्ति जो chandrashekhar azad के ही एज का था, उसी के समय का था। तो हिंदी में इसको ऐसे बोलेंगे, अ कंटेम्प्रेरी ऑफ chandrashekhar azad मतलब chandrashekhar azad का जो समकालीन था वो एक born free fire brand revolutionary था, क्रांतिकारी था। अब यहाँ पे आपके लिए मैंने वर्ड भी लिख लिए हैं, तो कंटेम्प्रेरी नाउन की तरह है, तो ऑफ सेम एज, जो एक ही एज का हो, ऑफ प्रेजेंट एज या प्रेजेंट एज का हो, हिंदी में बोलते हैं समकालीन या आधुनिक, और रेवोल्यूशनरी मतलब क्रांतिकारी। तो अब आगे पढ़ते हैं। ही एंगेज्ड मतलब वो शामिल थे, इंगेज मतलब किसी चीज़ में व्यस्त होना, बिजी होना या उसमें शामिल होना, तो ही इंगेज्ड। अब ये ही किसके लिए यूज़ हुआ है, chandrashekhar azad के लिए। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है, ये जो ही है इसको हमने यूज़ किया chandrashekhar azad के लिए, तो ये ही हमारा है pronoun. Chandrashekhar Azad is noun, और वो शब्द जो नाउन की जगह पर यूज़ हो उसको बोलते हैं प्रोनाउन। तो ही एंगेज्ड, वो शामिल था in a heroic battle. Battle मतलब होती है लड़ाई, वॉर मतलब एक पूरा का पूरा युद्ध, और एक वॉर के अंदर जो छोटी-छोटी लड़ाइयाँ होती हैं उनको बैटल बोलते हैं। जैसे आज़ादी की ये लड़ाई थी, तो आज़ादी के ल-, लड़ाई के लिए हमने छोटी-छोटी लड़ाइयाँ लड़ी होंगी, तो उनको छोटी-छोटी लड़ाइयों को बोलते हैं बैटल। और हेरोइक बैटल मतलब वीरों वाली लड़ाइयाँ, तो वो शामिल था हेरोइक बैटल में, वीरों वाली लड़ाइयों में, अगेंस्ट द ब्रिटिश, ब्रिटिश के खिलाफ, यानी कि अंग्रेजों के खिलाफ। यहाँ पे ब्रिटिश जो है ये अंग्रेजों को बता रहा है। जैसे इंग्लिश एक भाषा है, अगर मैं इंग्लिश के साथ द लगा दूँ, द इंग्लिश, इसका मतलब हो जाएगा अंग्रेज, द ब्रिटिश अंग्रेज, द इंडियन भारतीय। तो द लगने से वो भाषा नहीं रहती है, वो नेशनैलिटी बन जाती है। तो द ब्रिटिश इज अंग्रेज। तो यहाँ पे एक वर्ड और याद कर लें, हेरोइक बैटल मतलब वीरों वाला युद्ध। तो वो शामिल था हेरोइक बैटल में ब्रिटिश के खिलाफ। तो आगे हिज रोल, उसका जो रोल है वॉज क्रूशियल, वो अति आवश्यक था, बहुत महत्वपूर्ण था। तो क्रूशियल मतलब होता है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पे आप याद कर ले, क्रूशियल इज अति महत्वपूर्ण या फिर जो बहुत आवश्यक हो। तो उसका role, his role was crucial, बहुत इंपॉर्टेंट था। इन इंस्पायरिंग अदर्स, दूसरों को इंस्पायर करने में। कौन दूसरे? ऑफ हिज जनरेशन, उसी की जनरेशन के जो दूसरे थे उनको इंस्पायर करने में उसका एक क्रूशियल रोल था। और किस लिए इंस्पायर करना था? टू पार्टिसिपेट, ताकि वो पार्टिसिपेट करें in the national movement, movement of freedom, जो ये राष्ट्रीय आंदोलन है फ्रीडम, आज़ादी का, तो आज़ादी का राष्ट्रीय आंदोलन, तो आज़ादी के राष्ट्रीय आंदोलन में पार्टिसिपेट करने के लिए जो इंस्पिरेशन पैदा करी, आ, दूसरों में, उसी के जनरेशन के लोगों में, तो उसमें chandrashekhar azad का बहुत क्रूशियल रोल रहा। तो यहाँ पे आप वर्ड याद कर लें, क्रूशियल इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और बाकी तो सिंपल है। और मूवमेंट मतलब होता है आंदोलन, फ्रीडम मतलब आज़ादी। तो आगे Chandrashekhar Azad वॉज बॉर्न, chandrashekhar azad पैदा हुआ, अब पैदा हुए बोलते हैं इनको, chandrashekhar azad पैदा हुए बिकॉज रिस्पेक्ट देने के लिए आप बोल सकते हैं, वैसे तो रिस्पेक्ट वर्ड से नहीं आती है, वो अंदर से आती है। तो chandrashekhar azad वॉज बॉर्न, वो पैदा हुए। अब यहाँ पे ये पैसिव वॉइस है, पास्ट इंडेफिनिट कब पैदा हुए? ऑन ट्वेंटी थर्ड जुलाई 1906। तो 23 जुलाई 1906 को वो पैदा हुए। तो ऑन मतलब जब पूरी डेट आप बताएं तो। और कहाँ पे हुए? इन भवरा विलेज, भवरा विलेज में, जो आई थिंक अभी मध्य प्रदेश में है। ही वॉज, वो थे, देन, ही वॉज कॉल्ड, उनको कहा जाता था, देन उस समय, चंद्रशेखर तिवारी, चंद्रशेखर तिवारी। तो ये पैसिव वॉइस है, past indefinite. He was then called, उस समय उनको क्या नाम से बोला जाता था? Chandrashekhar Tiwari. His forefathers, forefathers होते हैं जो पूर्वज होते हैं, एंसेस्टर्स। His forefathers, उसके पूर्वज, were from the Badarka village, वो बदरका विलेज से थे, नियर कानपुर, कानपुर के पास में। यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है फोर फादर्स, इसका मतलब एंसेस्टर, पूर्वज। तो इसके बाद हिज मदर, तो उनकी माता जगरानी देवी, जगरानी देवी उनकी मदर का नेम था। तो उनकी माता Jagrani Devi was the third wife, वो तीसरी पत्नी थी of his father Sitaram Tiwari, उनके पिता सीताराम तिवारी की। Chandrashekhar spent his childhood, Chandrashekhar ने बिताया अपना बचपन इन भवरा, भवरा में। हिज मदर वांटेड, उस उनकी माता चाहती थी her son to be a great Sanskrit scholar, कि उनका बेटा एक महान संस्कृत का स्कॉलर बने, ग्रेट संस्कृत स्कॉलर। अब स्कॉलर क्या होता है बहुत बार बता चुका हूँ, विद्वान, और ग्रेट इज महान। तो उनकी माता चाहती थी कि उनका बेटा एक महान संस्कृत का ज्ञाता बने, स्कॉलर बने, विद्वान बने। एंड और परसुएडेड हिज फादर, और उनके पिता को मनाया। परसुएड मतलब होता है कन्विंस कर लेना एक तरह से, या फिर इन्फ्लुएंस कर लेना कुछ करने के लिए। तो परसुएड किया यानी कि मना लिया, राजी कर लिया, कन्विंस कर लिया, इन्फ्लुएंस कर दिया उनको, हिज फादर उनके पिता को, टू सेंड हिम, ताकि उसको भेजा जा सके, टू सेंड उनको भेजने के लिए, to Kashi Vidyapeeth Banaras, to study, study के लिए। तो इसका मतलब है कि उनकी माता चाहती थी कि उनका बेटा एक ग्रेट संस्कृत का विद्वान बने, और उन्होंने मना लिया उनके पिता को, उनको उस चंद्रशेखर को भेजने के लिए काशी विद्यापीठ में जो बनारस में था पढ़ने के लिए, to study. He learned archery, उन्होंने आर्चरी सीखी फ्रॉम द ट्राइबल भील्स, जो भील्स होते हैं आदिवासी भील्स, तो उनसे उन्होंने आर्चरी सीखी। आर्चरी मतलब तीरंदाजी, तीर चलाना। तो ही लर्नड, उन्होंने सीखी आर्चरी, कहाँ से सीखी? फ्रॉम द ट्राइबल भील्स, जो भी जनजातीय भील्स होते हैं, तो ट्राइबल मतलब होता है जनजातीय, तो उनसे आर्चरी सीखी। और ट्राइबल भील्स कौन? ऑफ द अर्स्टवाइल झाबुआ डिस्ट्रिक्ट। तो ये झाबुआ डिस्ट्रिक्ट उस टाइम कोई रहा होगा, इसीलिए अर्स्टवाइल लिखा हुआ यहाँ पे। अर्स्टवाइल का मतलब होता है पूर्व, यानी कि जिसको हम फॉर्मर बोलते हैं, जैसे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, पूर्व प्रधानमंत्री, और उसी तरह से अर्स्टवाइल यानी कि पूर्व, पहले का। तो जो झाबुआ डिस्ट्रिक्ट, जो पहले का झाबुआ डिस्ट्रिक्ट है, उसके जो ट्राइबल भील्स थे उनसे उन्होंने आर्चरी सीखी। विच मतलब यहाँ पे विच किसके लिए यूज़ हुआ है, इस ग्रुप के लिए। तो विच हेल्प्ड हिम, जिन्होंने उसकी मदद करी, हिम मतलब chandrashekhar azad की मदद करी, लेटर ऑन बाद में, ड्यूरिंग द आर्म्ड स्ट्रगल, जो भी युद्ध हुआ उनका, जो शस्त्र वगैरह का युद्ध हुआ, उसमें उनकी मदद करी अगेंस्ट द ब्रिटिश, ब्रिटिश के विरुद्ध। तो आर्म्ड मतलब हथियारों के साथ जो स्ट्रगल, उनका संघर्ष हुआ, गोली चलाना, तीर चलाना, इस तरह के जो भी, तो शस्त्र चलाने से रिलेटेड है। तो उस ग्रुप ने उसकी बाद में मदद करी, जो भी ड्यूरिंग मतलब के दौरान, आर्म्ड स्ट्रगल के दौरान, संघर्ष के दौरान, अगेंस्ट द ब्रिटिश, ब्रिटिश के विरुद्ध। He received his early schooling, उसका जो पहले का स्कूलिंग है उसने रिसीव किया कहाँ पे, in Bhavra district in Jhabua. तो भवरा डिस्ट्रिक्ट झाबुआ के अंदर एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ से अपनी अर्ली स्कूलिंग करी, और ये कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में। फॉर हायर स्टडीज़, उच्च शिक्षा के लिए, ही वेंट, वो चले गए टू द संस्कृत पाठशाला एट वाराणसी। तो वो संस्कृत पाठशाला में चले गए वाराणसी में। चंद्रशेखर वॉज डीपली ट्रबल्ड, चंद्रशेखर बहुत ही डीपली मतलब गहराई से, बहुत ही ज़्यादा ट्रबल्ड, परेशान हुए। तो ये पैसिव वॉइस है। तो चंद्रशेखर वॉज ट्रबल्ड, वो बहुत ज़्यादा ट्रबल हुए, परेशान हुए by the Jallianwala Bagh massacre. ये जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है इससे वो बहुत ट्रबल हुए। इन अमृतसर, अमृतसर में ये हुआ था इन 1919 में। तो यहाँ पे एक वर्ड, बहुत प्यारा वर्ड है, मैसेकर। मैसेकर मतलब होता है नरसंहार या फिर हत्याकांड या स्लॉटर। स्लॉटर मतलब होता है काट देना, वध करना, और मैसेकर होता है नर, आ, जो नर होते हैं आदमी, मनुष्य, उनको मार देना, उनकी किलिंग को बोलते हैं मैसेकर। तो जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, मैसेकर हुआ अमृतसर में 1919 में, इससे वो बहुत ज़्यादा डीपली ट्रबल्ड हुए, परेशान हुए। इन दिसंबर 1921, दिसंबर 1921 में चंद्रशेखर जो हैं At an age of 15, 15 साल की उम्र में। तो कह रहे हैं दिसंबर 1922 में जब चंद्रशेखर 15 साल के थे केवल, तो गॉट इन्वॉल्व, वो शामिल हो गए। तो गेट इन्वॉल्व का मतलब होता है शामिल हो जाना, इन द रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़, जो भी क्रांतिकारिक गतिविधियां थी, एक्टिविटीज़ मतलब जो भी वो करते थे फ्रीडम के लिए, क्रांतिकारी या रेवोल्यूशनरी मतलब क्रांतिकारिक। तो 15 साल की उम्र से ही उन्होंने वो शामिल हो गए रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ में, तो क्रांतिकारिक गतिविधियों में। उसके बाद ही वॉज कॉट, वो पकड़े गए, passive voice, by the British police, जो ब्रिटिश पुलिस थी उसके द्वारा वो पकड़ लिए गए। वाइल पार्टिसिपेटिंग, पार्टिसिपेट करते हुए in the non cooperation movement, जो non cooperation movement, movement is आंदोलन और नॉन कोऑपरेशन इज असहयोग, तो वो सहयोग नहीं कर रहे थे तो असहयोग मूवमेंट, तो उनको पकड़ लिया गया ब्रिटिश पुलिस के द्वारा वाइल पार्टिसिपेटिंग करते हुए, वाइल इज कुछ काम करते हुए, पार्टिसिपेट करते हुए असहयोग आंदोलन में, एंड और सेंटेंस्ड टू, uh, विप लैशेज, और उनको, uh, विप मतलब कोड़े मारने की सज़ा सुनाई गई एज पनिशमेंट, पनिशमेंट के तौर पर। हमने जिसे याद किया है, uh, सेंटेंस टू डेथ मतलब मौत की सज़ा सुनाना, sentence behind the bars jail में डाल देना, सेंटेंस टू विप लैशेज मतलब कोड़े मारने की सज़ा। तो विप बोलते हैं कोड़े को, लैश मतलब वो जो मारना होता है, तो कोड़े मारने की सज़ा को बोलते हैं, आ, देने, कोड़े मारने की सज़ा देना is sentence to whip lashes. तो पनिशमेंट के तौर पर उनको ये सज़ा दी गई। तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, असहयोग आंदोलन, विप लैशेज यानी कि कोड़े मारना, और सेंटेंस टू विप लैशेज कोड़े मारने की सज़ा देना, तो उनको सज़ा दी गई। व्हेन जब द मैजिस्ट्रेट, अब मैजिस्ट्रेट कौन होता है? मैजिस्ट्रेट होता है दंड अधिकारी, जो दंड देता है। तो when the magistrate asked him his name, जब दंडाधिकारी ने, मैजिस्ट्रेट ने उनसे उनका नाम पूछा, ही सेड, उन्होंने कहा Azad. From that point onwards, उस पॉइंट के बाद से, ऑनवर्ड्स मतलब उसके आगे से, जैसे मैं बोलता हूँ I will not come late from tomorrow onwards, यानी कि मैं कल से और उसके बाद आगे कभी भी लेट नहीं आऊँगा। उसी तरह से फ्रॉम दैट पॉइंट ऑनवर्ड्स, उस, अ, मोमेंट से, उस पॉइंट से जब उन्होंने कहा कि मेरा नाम आज़ाद है, चंद्रशेखर अज्यूम्ड द टाइटल, उन्होंने मान लिया इस टाइटल को आज़ाद, मतलब उनके साथ जुड़ गया।
And came to be known as Chandrashekhar Azad, और उनको जाना जाने लगा, केम टू बी नोन, उनको जाना जाने लगा एज chandrashekhar azad के नाम से। और यहाँ पर अज्यूम मतलब मान लेना, और अज्यूम द टाइटल किसी को टाइटल दे देना, और केम टू नो मतलब जाना जाना, और केम टू बी नोन ये पैसिव वॉइस है, to be plus third form. अब क्या हुआ, आफ्टर सन्स, आफ्टर सस्पेंशन, सस्पेंशन मतलब क्या होता है, रोक देना, पोस्टपोन कर देना। After suspension of the non cooperation movement in 1922 by Gandhi ji, तो जब 1922 में गांधी जी के द्वारा नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट उसके सस्पेंड होने के बाद आज़ाद बिकेम मोर अग्रेसिव, आज़ाद और भी ज़्यादा, अ, क्रोधित हो गया। अग्रेसिव मतलब आग बबूला, क्रोधित होना, तो ये तो नॉर्मल वर्ड है वैसे भी, अ, अग्रेसिव। ही कमिटेड हिमसेल्फ, तो उन्होंने कमिटमेंट किया हिमसेल्फ खुद से, जैसे हम लोग कमिटमेंट करते हैं कि मैं ये काम करके ही रहूँगा, तो उसी तरह से ही कमिटेड, उन्होंने संकल्प लिया हिमसेल्फ खुद से, टू अचीव हासिल करने का, कंप्लीट इंडिपेंडेंस मतलब पूरी तरह से आज़ादी, बाय एनी मीन्स किसी भी तरह से। तो उन्होंने संकल्प लिया खुद से, अ, पूरा कंप्लीट इंडिपेंडेंस अचीव करने का किसी भी तरह से, बाय एनी मीन्स किसी भी तरह से। और इंडिपेंडेंस मतलब स्वतंत्रता, और कमिट मतलब संकल्प करना, अचीव मतलब हासिल करना। तो इसके बाद क्या हुआ, ही मेट अ यंग रेवोल्यूशनरी, अब वो एक जवान क्रांतिकारी से मिले, रेवोल्यूशनरी से मिले जवान। कौन था वो? प्रण-, प्रणवेश चटर्जी। तो ये नाम था उनका, प्रणवेश चटर्जी, जो कि यंग रेवोल्यूशनरी थे। हु इंट्रोड्यूस्ड हिम, जिन्होंने उनको इंट्रोड्यूस कराया, हु इंट्रोड्यूस्ड हिम किससे, टू राम प्रसाद मिस-, बिस्मिल से। तो प्रणवेश चटर्जी ने इंट्रोड्यूस कराया हिम को, यानी कि आज़ाद को, किससे, टू राम प्रसाद बिस्मिल से। और राम बिस्मिल कौन, हु हैड फॉर्म्ड, जिन्होंने बनाई थी the Hindustan Republican Association, H R A, Hindustan public, Republican Association जिन्होंने बनाई थी। और ये क्या थी, अ रेवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन, एक क्रांतिकारिक ऑर्गेनाइजेशन संस्था। तो यहाँ पे देखिए, अ, प्रणवेश चटर्जी, चटर्जी जो है इसके साथ यहाँ हु यूज हो रहा है, दिस इज रिलेटिव प्रोनाउन, ये पास्ट इंडेफिनिट। अब एक और पर्सन आ गया तो इसके साथ फिर से हु रिलेटिव प्रोनाउन, तो डबल डबल रिलेटिव प्रोनाउन, और एक ही पहले रिलेटिव प्रोनाउन के साथ पास्ट इंडेफिनिट, दूसरे रिलेटिव प्रोनाउन के साथ पास्ट परफेक्ट। तो इंट्रोड्यूस मतलब जान पहचान कराना, फॉर्म मतलब बनाना, और ऑर्गेनाइजेशन मतलब संस्था।
तो अब क्या हुआ इसके बाद, आज़ाद वॉज इम्प्रेस्ड, आज़ाद इम्प्रेस हुए with the aim of H R A, जो भी एच आर ए यानी कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन का जो एम था उससे वो काफ़ी इम्प्रेस हुए। ऑन इंट्रोडक्शन मतलब परिचय पर, इंट्रोडक्शन आप जानते हैं परिचय, ऑन इंट्रोडक्शन मतलब परिचय पर बिस्मिल वॉज इम्प्रेस्ड। अब बिस्मिल इम्प्रेस हुए, बिस्मिल कौन, जो ये एच आर ए के फॉर जिन्होंने फॉर्म किया, तो बिस्मिल इम्प्रेस हुए बाय आज़ाद, आज़ाद से। व्हेन, जब आज़ाद रिपोर्टेडली मतलब एक रिपोर्ट के अनुसार जब आज़ाद पुट हिज हैंड, जब उन्होंने अपना हाथ रखा ओवर अ लैम्प, एक दिए के ऊपर, and did not remove it, और उसको रिमूव नहीं किया टिल हिज स्किन बर्न, जब तक उसका स्किन नहीं जल गया, तो उन्होंने रिमूव नहीं किया। तो रिपोर्टेडली मतलब एक रिपोर्ट के अनुसार। He then became an active member, फिर वो बाद में बन गए एक एक्टिव मेंबर, यानी कि जो एक्टिव है। ही देन वो फिर बिकेम बन गए an active member of the H R A, H R A के एक्टिव मेंबर बन गए, एंड और स्टार्टेड और शुरू कर दिया टू कलेक्ट फंड्स, फंड इकट्ठा करना शुरू कर दिया for H R A, H R A के लिए। अब यहाँ पे वर्ड याद कर ले, लैंप मतलब दिया, जो दीपक होता है, रिपोर्टेडली मतलब, अ, रिपोर्ट के अनुसार। इसके बाद आगे अब क्या हुआ, अ, वो एक्टिव मेंबर बन गए एच आर ए के और शुरू कर दिया फंड इकट्ठा करना एच आर ए के लिए। Most of the fund collection, जो ज़्यादातर फंड कलेक्शन थी वॉज थ्रू रॉबरीज, वो ज़्यादातर डकैतियों के थ्रू थी। रॉबरी मतलब होती है डकैती करना, और डकैती मतलब लूट लेना, किसी भी, अ, बैंक को लूट लेना, बस को, ट्रेन को, या किसी भी चीज़ को, उसको रॉबरी बोलते हैं, चोरी करना। तो ज़्यादातर जो फंड कलेक्शन था वो था थ्रू रॉबरीज, चोरी डकैती के थ्रू। किसकी रॉबरीज? ऑफ गवर्नमेंट प्रॉपर्टी, जो सरकारी प्रॉपर्टी थी उसकी रॉबरी से उन्होंने फंड रेज किया। तो ज़्यादातर फंड कलेक्शन कहाँ से थी? गवर्नमेंट प्रॉपर्टी की रॉबरीज से। तो यहाँ पे वर्ड याद कर लें, रॉबरी। इसके बाद क्या हुआ, ही ऑल्सो वांटेड टू, वो ये भी चाहते थे क्या, टू बिल्ड न्यू इंडिया, वो एक नया भारत भी बनाना चाहते थे, बेस्ड ऑन सोशलिस्ट प्रिंसिपल्स, जो भी सोशलिस्ट सिद्धांत हैं, प्रिंसिपल्स हैं, उनके बेस पर वो एक नया भारत बनाना चाहते थे। आज़ाद एंड हिज कंपेट्रियोट्स, जो आज़ाद और उसके जो आ, साथी थे, कंपेट्रियोट्स कौन होते हैं? पैट्रियोट आप जानते हैं, पैट्रियोट इज देशभगत, और कंपेट्रियोट्स मतलब जो उसके साथी देशभगत थे। तो इसका मतलब क्या हुआ, कंपेट्रियोट्स जो साथी देशभगत बाकी वाले, तो आज़ाद और उन, उनके जो बाकी देशभगत दोस्त थे, ऑल्सो प्लान्ड, उन्होंने प्लान भी किया एंड एग्जीक्यूटेड, और एग्जीक्यूट किया यानी कि उसको फॉलो किया, किसको, सेवरल एक्ट्स ऑफ वायलेंस, बहुत सारे जो, आ, उनके कार्य थे अहिं-, हिंसा वाले कार्य, उनको उन्होंने एग्जीक्यूट किया अगेंस्ट द ब्रिटिश, ब्रिटिश के खिलाफ। तो आज़ाद और उनके जो साथी देशभक्त थे उन्होंने प्लान किया और उसको फिर उस पर फिर अमल किया, और किस चीज़ पर, जो भी उनके, आ, कुछ सेवरल कुछ जो हिंसा वाले काम थे ब्रिटिश के खिलाफ उनको, आ, पालन किया उनका। Most of his revolutionary activities, जो भी उनकी ज़्यादातर, most of his revolutionary activities, उनकी ज़्यादातर क्रांतिकारी गतिविधियाँ वर प्लान्ड, वो प्लान्ड थी, योजना के अनुसार थी, एंड एग्जीक्यूटेड, और एग्जीक्यूटेड उनको किया गया फ्रॉम शाहजहाँपुर, शाहजहाँपुर से, which was also the home town of Ram Prasad, जो कि राम प्रसाद का होम टाउन भी था। तो यहाँ पर विच यूज़ हुआ है रिलेटिव प्रोनाउन, एक प्लेस को, अ, बता रहा है, और यहाँ पे आप चाहो तो वेयर भी लिख सकते हो, where, uh, Shahjahanpur which was also the, uh, नहीं वेयर यूज़ नहीं होगा, विच क्योंकि, अ, नॉन लिविंग थिंग की बात है, दिस इज़ रिलेटिव प्रोनाउन। और मोस्ट ऑफ हिज रेवोल्यूशनरीज जो है ये एक ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, और व-, अ, ये सारा ऑब्जेक्ट है, और वर प्लान्ड तो ये पैसिव वॉइस, तो पैसिव वॉइस पास्ट इंडेफिनिट। आगे लिखा है ही वॉज इन्वॉल्व, वो शामिल थे in the famous Kakori train robbery, तो वो शामिल थे जो मशहूर फेमस का, काकोरी ट्रेन रोबरी है, ट्रेन की चोरी ऑफ 1925 की, वो उसमें भी शामिल थे। ही बिलीव्ड, उनका विश्वास था दैट की अग्रेशन वॉज नेसेसरी, अग्रेशन जो है अतिक्रमण, अ, आक्रमण वो ज़रूरी था। तो वो विश्वास करते थे कि आक-, आक्रमण नेसेसरी था, ज़रूरी था to end the British rule, British rule को ख़त्म करने के लिए। तो अग्रेशन इज आक्रमण, रोबरी आपको पता ही है अब तो, डकैती, चोरी, और रूल मतलब शासन। तो उनका मानना था कि आक्रमण नेसेसरी था ब्रिटिश शासन को एंड करने के लिए। आज़ाद अलोंग विद bhagat singh, तो जो आज़ाद है bhagat singh के साथ, तो डिस्टेंस्ड देमसेल्व्स, उन्होंने खुद को दूर कर लिया, दूरी बना ली। तो आज़ाद ने bhagat singh के साथ, मतलब ये नहीं कि bhagat singh से दूरी बनाई, अलोंग विद मतलब ये दोनों एक ही साथ इन्होंने दूरी बना ली themselves from the paths of Gandhi, Gandhi ji के पथ से। तो इन्होंने गांधी जी के रास्ते से दूरी बना ली दोनों ने।
दे वर मोर अट्रैक्टेड, वो ज़्यादा अट्रैक्टेड थे by the aggressive and violent revolutionary ideals and means. जो भी वॉयलेंट मतलब हिंसक, रेवोल्यूशनरी मतलब क्रांतिकारिक और आइडियल मतलब आदर्श, जो भी हिंसक क्रांतिकारी आदर्श थे या भी मीन्स थे, जो वो जो साधन मतलब तरीके उनके एक्ट्स, तो उनसे वो ज़्यादा अट्रैक्टेड थे, ठीक है। दे वर मोर अट्रैक्टेड, वो ज़्यादा अट्रैक्टेड थे बाय द अग्रेसिव मतलब आक्रम, जो ज़्यादा ही आक्रामक हो और जो हिंसक हो, ऐसे आदर्श जो क्रांतिकारी आदर्श हैं और जो साधन है उनसे। तो यहाँ पर ये जो वायलेंट है दिस इज़ हिंसक, अग्रेसिव इज़ जो ज़्यादा जिसमें जिनका खून खून खोलता हो, आइडियल्स इज़ आदर्श, मीन्स इज़ साधन। जैसे आज़ादी के लिए कोई गोली चला के मार रहा है किसी को, कोई आंदोलन कर रहा है, कोई इकट्ठे होके किसी पे अटैक कर रहा है, कोई मतलब अलग-अलग तरह से फ्रीडम को अचीव करने की कोशिश करना, तो वो जो अलग-अलग तरीके होते हैं उनको मीन्स बोलते हैं। तो वो उनको ज़्यादा अट्रैक्ट करते थे दोनों को। अब क्या हुआ, towards the end, towards this end मतलब इसके अंत में, जब वो अंत की तरफ जा रहे थे तो उसके दौरान they formed the Hindustan Socialist Republican Association, तो उन्होंने एच एस आर ए बनाया। तो दे फॉर्म उन्होंने बनाई Hindustan Socialist Republican Association and और ट्रेंड द रेवोल्यूशनरीज, और बहुत सारे क्रांतिकारियों को ट्रेन किया, लाइक जैसे bhagat singh को, सुखदेव, बातुकेश्वर दत्त एंड राजगुरु, इनको उन्होंने ट्रेन किया। तो रेवोल्यूशनरीज। इसके बाद अब क्या हुआ, आज़ाद वॉज इंस्ट्रूमेंटल, जो आज़ाद थे वो सहयोगी थे। इंस्ट्रूमेंटल मतलब यहाँ पे सहयोगी से मतलब उनमें मदद करने वाले। तो Azad was instrumental in carrying out numerous acts of violence. Numerous मतलब बहुत सारे, एक्ट्स ऑफ वायलेंस मतलब हिंसा वाले काम। तो बहुत सारे जो हिंसा वाले काम थे उनको कैरी आउट करने में, यानी कि उनको लागू करने में आज़ाद इंस्ट्रूमेंटल थे, सहायक थे। तो इंस्ट्रूमेंटल सहायक, न्यूमरस बहुत सारे, कैरी आउट मतलब पालन करना, लागू करना, और एक्ट्स ऑफ वायलेंस हिंसा वाले काम। This includes the Kakori train robbery, तो इसमें काकोरी ट्रेन रोबरी इन 1926 में ये भी शामिल है। असैसिनेशन, असैसिनेशन मतलब होती है ऑफिशियल मर्डर, तो ऑफिशियल मर्डर को हम बोलते हैं असैसिनेट करना, किसी को मार देना, किलिंग करना, मर्डर करना। तो असैसिनेशन यानी कि हत्या ऑफ जॉन पोयांड्स सॉन्डर्स, ये जो भी अंग्रेज हैं तो इनकी हत्या, और काकोरी ट्रेन रोबरी 1926 की, ये सब शामिल हैं। और ये जो असैसिनेशन थी इनकी कहाँ पे, इन 1928 में एट लाहौर, लाहौर में, तो ये शामिल हैं। और ये असैसिनेशन हत्या क्यों हुई थी? टू अवेंज, प्रतिशोध लेने के लिए। अवेंज मतलब होता है बदला लेना, प्रतिशोध लेना। किसका बदला? The killing of Lala Lajpat Rai. तो लाला लाजपत राय का जो उनका हत्या हुआ उसके प्रतिशोध में इन्होंने जॉन जो ये हैं इनका असैसिनेशन किया। तो कह रहे हैं कि उन्होंने बहुत सारे एक्ट्स ऑफ वायलेंस में सहायक थे आज़ाद, इंस्ट्रूमेंटल थे। तो और ये जो एक्ट्स ऑफ वायलेंस है इनमें कौन कौन से शामिल हैं? काकोरी ट्रेन रॉबरी 1926 की, और इनकी हत्या लाहौर में आ, क्यों करी थी हत्या? लाला लाजपत राय के प्रतिशोध का मतलब बदला लेने के लिए। तो अवेंज मतलब प्रतिशोध, असैसिनेशन इज हत्या। आगे क्या हुआ? हाउ इम्पॉर्टेंट, कितना इम्पॉर्टेंट हिज रोल वॉज, उसका उनका रोल था इन द freedom struggle, आज़ादी के संघर्ष में ऑफ इंडिया, भारत के। कैन बी अंडरस्टूड, समझा जा सकता है। कह रहे हैं कि कितना इम्पोर्टेंट उनका रोल था, उनकी भूमिका थी भारत की आज़ादी के संघर्ष में। तो कैन बी अंडरस्टूड, इसको समझा जा सकता है बाय द फैक्ट दैट, इस तथ्य से कि the British police badly wanted, वो उसको बुरी तरह से चाहती थी टू नैब हिम, मतलब बुरी तरह से चाहती थी कि उसको दबोच लिया जाए। नैब मतलब होता है दबोच लेना, या तो डेड या अलाइव। तो कह रहे हैं कि उन, उनका रोल कितना इम्पोर्टेंट था भारत के फ्रीडम स्ट्रगल में, उसको समझा जा सकता है इस तथ्य से कि ब्रिटिश पुलिस कितना बुरी तरह से चाहती थी उसको दबोचना, चाहे डेड या अलाइव। डेड मतलब मरे हुए, अलाइव मतलब जीवित। Chandrashekhar Azad was a terror, Chandrashekhar Azad एक आतंक थे। टेरर मतलब आतंक, for the British police, British police के लिए। तो टेरर मतलब आतंक, टेररिज्म आतंक, आ, आतंक उसको भी बोलते हैं, और टेरर यहाँ पे एग्जैक्ट कहूँ तो खतरा, एक तरह से आतंक भी बोल सकते हैं, खतरा भी बोल सकते हैं। तो टेरर थे उनके लिए। तो टेररिस्ट होते हैं आतंकवादी, और टेररिज्म आतंकवाद, और टेरर खतरा या आतंक। और बाकी टू टेरर इज आतंकित करना, अगर वर्ब की तरह यूज़ करना चाहो तो। तो chandrashekhar azad एक खतरा थे, टेरर थे, आतंक थे ब्रिटिश पुलिस के लिए।
अब क्या हुआ, he was on their hit list, वो उनकी हिट लिस्ट में थे, मतलब सबसे जो हिट लिस्ट थी कि ये वाले खतरनाक लोग हैं, उस लिस्ट में थे Chandrashekhar Azad. ऑन फरवरी 27, 27 फरवरी 1931 को Chandrashekhar Azad met two of his comrades. Comrade होते हैं साथी, जो भी साथी होते हैं इनको कॉमरेड बोलते हैं। और आपने एक ऊपर वर्ड भी पढ़ा था शायद, कम पैट्रियट्स, कम पैट्रियट्स भी वही होते हैं जो भी देशभक्त साथी होते हैं। तो कॉमरेड भी वही हो गए, साथी। तो जो कॉमरेड थे, अब यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, टू ऑफ हिज कॉमरेड्स, उनके जो साथी थे उनमें से दो, तो आज़ाद मिले अपने साथियों में से दो से, कहाँ पे, at the Alfred Park, Alfred Park में, इलाहाबाद, इलाहाबाद में। ही वॉज बिट्रेड, उनको धोखा दिया गया। तो बिट्रे मतलब विश्वासघात करना, तो उनके साथ विश्वासघात किया गया बाय एन इन्फॉर्मर, एक सूचना देने वाले के द्वारा। हु हैड इन्फॉर्म्ड, जिसने इन्फॉर्म किया था द ब्रिटिश पुलिस को। तो हु यहाँ रिलेटिव प्रोनाउन है और इनफॉर्मल, इन्फॉर्मर के लिए यूज़ कर रहे हैं, इन्फॉर्मर ही सूचना देने वाला। तो उनके साथ विश्वासघात किया गया एक इन्फॉर्मर के द्वारा जिसने ब्रिटिश पुलिस को इन्फॉर्म किया था। The police surrounded the park, police ने पार्क को सराउंड कर लिया, घेर लिया। सराउंड मतलब घेरना, घेरने के लिए और भी वर्ड आते हैं जैसे कि cordon, C O R D O N cordon, besiege, besiege, तो ये सारे वर्ड क्या होते हैं, सराउंड करना। तो पुलिस ने घेर लिया था पार्क को। And, and ordered Chandrashekhar Azad to surrender, और ऑर्डर किया chandrashekhar azad को आत्मसमर्पण करने का, सरेंडर करने का, कि वो पुलिस के हवाले उसको कर दे खुद को। अब क्या हुआ, chandrashekhar azad फॉट, chandrashekhar azad लड़े, अलोन अकेले, वेलिएंटली शूरवीरता से। तो वेलिएंटली मैंने आपको वर्ड भी कराया था 1000 वाली सीरीज़ में। तो वेलिएंट मतलब होता है योद्धा, शूरवीर, जैसे Maharana Pratap was a valiant warrior, Banda Singh Bahadur was a valiant, valiant warrior. तो वेलिएंटली एक एडवर्ब है, यानी कि शूरवीरता से, बहादुरी से, ब्रेवली। तो chandrashekhar azad लड़े अकेले बहादुरी से, एंड और किल्ड 3 पुलिसमैन, और 3 पुलिसमैन को, आ, उनको मार दिया। बट लेकिन फाइंडिंग हिमसेल्फ, खुद को पाकर, सराउंडेड घिरा हुआ, कह रहे खुद को घिरा हुआ पाकर and seeing no route for escape, और बचने का कोई रास्ता न देखते हुए। तो सीइंग मतलब देखना, नो रूट मतलब कोई रास्ता नहीं, फॉर एस्केप बच निकलने का। तो खुद को घिरा हुआ पाकर और बचने का कोई रास्ता न देखते हुए chandrashekhar azad शूट हिमसेल्फ, उन्होंने खुद को गोली मार ली। दस इस तरह से ही केप्ट his pledge, उन्होंने अपनी जो ये शपथ थी वो रख ली, of not being caught alive, जीवित न पकड़े जाने की। तो उन्होंने कहा था मैं जीवित नहीं पकड़ा जाऊंगा, तो उन्होंने खुद को गोली मार के अपनी इस प्लेज को, अपनी इस शपथ को, अ, पूरा किया। तो कीप प्लेज मतलब अपनी जो भी शपथ ली उसको रखना। और यहाँ पे देखिएगा बीइंग प्लस थर्ड फॉर्म, तो ये चैप्टर मैंने बीइंग के चैप्टर में करा रखा आपको, अ, केस नंबर 4 या 5, तो पकड़े जाने से, ठीक है, जीवित, तो जीवित न पकड़े जाने की अपनी प्लेज से, प्लेज को उन्होंने रखा खुद को गोली मारकर। दस मतलब इस तरह से। अब यहाँ पे वर्ड देखिए, बीइंग कॉट पकड़े जाने से, देख लीजिएगा वीडियो कोर्स में मैंने दे रखी है, तो आप मेरे कोर्स को डेफिनेटली ज्वाइन कर लें, आपको इंग्लिश में बहुत बेनिफिट होगा, बिलीव मी। प्लेज मतलब शपथ, और keep someone's, keep one's pledge मतलब अपनी जो भी बंदा है अपनी प्लेज को रखना। नो रूट मतलब कोई रास्ता नहीं, और सराउंडेड मतलब घिरा हुआ, वेलिएंटली मतलब शूरवीरता से, और अलाइव, अलाइव यहाँ पे है जीवित। इसके अलावा सरेंडर करना, आत्मसमर्पण करना, पुलिस के हवाले करना, बिट्रे मतलब विश्वासघात करना, इन्फॉर्मर सूचना देने वाला, इन्फॉर्म सूचित करना, और बाकी बाय द फैक्ट इस तथ्य के द्वारा, फ्रीडम स्ट्रगल आज़ादी का संघर्ष, रोल मतलब भूमिका। तो वैसे तो मैंने आपको सारे वर्ड बता ही दिए हैं, तो आप एक बार देख लीजिएगा सारे इन वर्ड्स को। तो वीडियो कैसी लगी और chandrashekhar azad के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि वो कैसे थे, उनसे आपको क्या इंस्पिरेशन मिलती है। तो क्या इंस्पिरेशन मिल रही है आपको chandrashekhar azad से, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो कैसी लगी ये भी। तो आप मेरे ऐप को डाउनलोड कर लें, बिकम English Champion, लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और उसमें 1 ईयर का कोर्स है, उसको आप डेफिनेटली ज्वाइन करें। आप उससे बेसिक से एडवांस लेवल की इंग्लिश आराम से सीख जाएंगे और इस तरह के किसी भी आर्टिकल को, एसे को, बायोग्राफीज़ को, स्टोरीज़ को खुद पढ़ पाएंगे। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगली वीडियो में।